क्या परेशान ही थी ? थाइरोड कितने साल से था ? 16 साल से अंटी को 16 साल से थाइरोड का प्रोल्म था ? गलाज बुखता था, सुचा ओजाता था, कॉप ओजाता था, और सब रागी डेट है 2 मार्च 2020 और थाइरोड का रिपोर्ट है टी एसेज 1.87 और ये डेट महीने अपनी प्रोड़क्त यूज करने के बाद में रिपोर्ट जोती बेन एन भायानी डेट है 10 नवंबर 2020 और थाइरोड का रिजल्ट है यहाँ पर टी एसेज लेवल 0.641 यानि कि डेट महीने दवा यूज करने के बाद में 65% की रात मिली है और ये प्रोड़क्त से और ये आरिवेजिक दवा से हमको डोड महीने में 16 साल का रिजल्ट डोड महीने में मिल गया है नमस्कार मैं अग्रेशना इतेश गुजरात राजकोट से ये डवलू पीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिंडेट का डायरक्ट सेलर राजकोट में अभी हमें थाइरोड के बाद लिए एक जबलदस चमतकारिक रिजेट मिला है तो हम उनसे मिलने के लिए आए मैं आपकी म अमभी का सोसाइटी राजकोट में रहते है आपको क्या परेशन ही थी ती हाइरोड कितने साल से था अंटी को सोला साल से था आइरोड का प्रोलेम था और आपको उसлемे उसके लिए चिए किया आपने रूग्टार की दवाई ली और उससे कोई राज मिला आपको शुना तो आपने देखा आंटी ने यह ड़लू पील का थाइरो डोक और इम्यूनो डोक लिया है डेड मुने पहले चालू किया था डेड मुने से आंटी को गले में तर्द सुजन हो जाती थी उसके बाद में यहां पे गलते सुजन होती थी अंदे सर्फ करते थे और काफी बलगम बनता जानती को तो अभी वो चीज बंद हो गई है और यह डेड मुने में जो दवाई लिया है उसका मेडिकल रिपोर्ट यह है अंटी का नाम जोतिबेन एन भायानी डेट है 2 मार्च 2020 और थाइरोट का रिपोर्ट है टी एसेज 1.87 और यह डेड मुने अपनी प्रोड़क्ट यूज करने के बाद में रिपोर्ट जोतिबेन एन भायानी डेट है 10 नवंबर 2020 और थाइरोट का रिजल्ट है यहां पर टी एसेज लेवल 0.641 यानि कि डेड महिने दवा यूज करने के बाद में 65 परसंटेज की रात मिली है आंटी को तो इसके बारे में अभी हम आंटी क अब करते हैं नमस्ते आपका नाम और पता बताएं और मेरा नाम मेरे इंडर पी भायानी और मेरा इपट मेरे तो अंटी को 16 से थाइरोट था उसके बारे में आप कुछ बताएंगे मेरे मेरी वाइट पॉस्ट तो शोला से थाइरोट था तो मैंने सोला साल होस्पिटल का चकर ही गाथा और उसने पच्चाश या सो पावर का गोली लेता था रोज लेना पड़ता था डेली सर्विस्ट लेकिन उससे कुछ फरक नहीं पार कितना पैसा लगा होगा पैसा कित उसका ट्रीट्मेंट का उसकी दवाईयों का बहुत पैसा लगया है सोला साल से में चाहिए कुछ रात नहीं मिली और ज्यास्ती बढ़ रहा था गले में सोजन आती थी और कफ बनता था ये दुख दर्द हो रहा था और ये सोजा हो जाता था इस सब्दा से तो अब आपको रात मिलिये यह आपकी जो प्रोड़ेश्ट मिलिये जो अपने जो एक चजिश किया दवा उससे हम को यह जो महींने में तो आपको तेड महिने में आरिवेदिक यूज़ करने से जो राहत मिलिए उसके बारे में आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएंगे मैं तो केता हूँ कि यह बार का जो होस्पीटल का दवाई लेते हैं उससे कुछ फरक नी पड़ा तो यह प्रोड़क्ट से और यह अरिवेदिक दवा से हमको डोड महिने में 16 साल का रिजर्ट डोड महिने में बिल गया है तो मैं सजिस्ट करता हूँ कि जो यह दवाई लेंगे हमने तो लिया और मेरा यह दवाई के बारे में दुगुट कॉंटेक्ट करने का है चा बारे में दो का बारे में दो यह दो यह भी है